नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है और मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि हमारे देश हिंदुस्तान में जमहूरियत या डेमोक्रेसी है और इस डेमोक्रेसी में 18 साल या उससे ऊपर के इंसान को वोट देने का अधिकार है, मतदान करने का अधिकार है, ताकि वो अपने मनपसंद के रिप्रेजेंटेटिव को चुनकर Lok Sabha में या मान लीजिए कि जो विधानसभा है वहाँ पर भेज सके और वो उसकी बातों को वहाँ पे रख पाए, उसकी समस्याओं को देश के सामने, देश की संसद के सामने रखा जा सके। तो वोट देना हमारे देश में क्या है कि एक लीगल राइट है, मगर अक्सर क्या होता है कि हमारे देश के लोग इस राइट का इस्तेमाल करते नहीं हैं। इसीलिए हिंदुस्तान में जब इलेक्शन होता है तो हार्डली कभी ऐसा होता है कि 70% से ऊपर वोट पड़े हों। आज मैं आप लोगों को जिस तरह के वोट के बारे में बताने जा रहा हूं वो वोट थोड़ा डिफरेंट है, वो, वो एक आम नागरिक वोट नहीं करता है। आज मैं आप लोगों को Casting Vote के बारे में बताऊंगा कि Casting Vote क्या होती है। दोस्तों, आप सब जानते होंगे कि हमारे देश की पार्लियामेंट में जब भी कोई बिल रखा जाता है उस बिल पे बहस होता है, खतरनाक बहस होता है, ठीक है। वो बिल लॉ बनने से पहले उस पे बहस होती है, कुछ लोग उसके फेवर में होते हैं, कुछ लोग उसके अगेंस्ट में होते हैं। तो होता क्या है दोस्तों कि जब आ, कोई ऐसा बिल पेश हुआ और पूरी की पूरी संसद आधी आधी बट गई, मतलब कि जितने लोग फेवर में हैं उतने ही लोग अगेंस्ट में हैं, तो अब क्या किया जाए? अब एक तरह का डेडलॉक क्रिएट हो गया, एक तरह का डेडलॉक क्रिएट हो गया। Then अब देखिए, कुछ लोग फेवर में थे, कुछ लोग आपका फेवर में नहीं थे। तब स्पीकर ऑफ the Lok Sabha, जिसको प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहते हैं, जो कि सर्वे सर्वा होता है Lok Sabha का, वो अपना एक वोट कास्ट करता है, जिसे हम लोग कहते हैं Casting Vote, ताकि इस डेडलॉक को खत्म किया जा सके, ताकि कोई फैसला निकाला जा सके। तो Casting Vote दोस्तों यूजुअली हम लोग उस वोट को कहते हैं जो किसी भी डेडलॉक को क्रिएट करने के लिए की जाती है, और हिंदुस्तान की संसद में ये वोट करने का अधिकार स्पीकर ऑफ the Lok Sabha के पास गए, मतलब presiding officer of the Lok Sabha के पास है। वो इस Casting Vote का इस्तेमाल तब करेगा जब किसी तरह का डेडलॉक क्रिएट होगा। अगर डेडलॉक क्रिएट नहीं हो रहा है तो वो किसी भी तरह का Casting Vote नहीं डालेगा। पहले इंस्टेंस में वो किसी भी तरह का वोट नहीं करेगा। अक्सर लोगों को लगता है कि speaker of the Lok Sabha is a part of the Lok Sabha, तो कोई भी बिल अगर पेश होगी तो पहला जो वोट होगा वो स्पीकर करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
तो दोस्तों मैं ये Casting Vote आप लोगों को इसलिए समझाना चाहता था कि अगर एक speaker of the Lok Sabha अपने वोट का इस्तेमाल कर सकता है तो हम लोग अपनी वोटिंग पावर का इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते हैं। कोशिश कीजिए, जाइए, जाकर पॉलिटिक्स में आप जब तक पार्टिसिपेट नहीं करेंगे आप पॉलिटिक्स को नहीं सुधार सकते हिंदुस्तान की। तो उम्मीद है अगली बार से आप लोग अपने वोट का, अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। जब भी भारत में चुनाव का माहौल आएगा, चुनाव का त्यौहार आएगा, और उम्मीद है आप लोगों को Casting Vote समझ में आई होगी। Wish you all a very good luck, take care, good bye.